प्रियाग राज के फाफा महू अंतरगत गोहरी गाओं में चार लोगों की धारदार हतियार से काक कर हत्या कर दी गई थी। द्वारा दी गई बाइट। द्वारा उसको एश्विगार किया जा रहा था, बार-बार उसको मना किया जा रहा था। अंतिम मैसेज के आधार पर और सर्कम्स्टेंशल एविडेंस के आधार पर पवन सरोज की गिरफतारी की गई है। और इनके द्वारा भी विवेश्णा में सहयोग नहीं किया जा रहा है। लेकिन अभी तक ये बात सिद्ध हो गई है कि इनके द्वारा कुछ लोगों के सहयोग से हत्या की गई थी। नाम के बारे में इनके द्वारा कुछ नाम बताये गए हैं जो नाम बार बार ये बदल बदल के बता रहे हैं। हत्या में जो शामिल अन्य लोग हैं उनके बारे में भी विवेश्णा जा रही है। इनकी call details, DNA profiling उसके आधार पर अग्रिम कारवाई की जा रही है। जो अभी तक की नाम जद्गियां हुई थी, उन नाम जद्गी में उनका आपस में एक छोटा विवाद केवल मृतक पक्ष के भाई से था। उसे लेकर अभी तक कोई evidence आसा सामने नहीं आया है कि उनके द्वारा हत्या की गई है। इस पर अभी भी जो investigation चलेगी, सभी call records, DNA के जो results आएंगे, उनके आधार पर आगे कारवाई कीजा। पुलिस को कैसे शक्तु है सर, क्या आधार रहा पुलिस का। पुलिस के द्वारा जब मृतका का mobile देखा गया, तो उसमें कुछ message मिले थे। और उसके साथ ही, जब उन message के आधार पर पवन सरोज को पकड़ा गया, तो पहले वो मना करता रहा, कि मैंने कोई लड़की को message नहीं दिया, ना में लड़की को जानता हूँ। लेकिन जब उसको message दिखाए गया, उसका mobile बरामत किया गया, तो स्वेम के mobile से उसमें message मिल गया, उसने गौरी मैम नाम से बच्ची का number सेव किया हूँ। और जो मृतका की आयू है, उसके प्रमाण हमें मृतका के mobile से मिले हैं, जिसमें June 96 उसकी data guard है, जिससे जो कोक्सों की धाराए हैं, वो भी इसमें कम की जा रहे हैं। किया इस बच्ची के साथ, योती के साथ सामुएक बलादकार भी हुआ है, कुछ evidence मिले हैं, पूर्ण blood बलादकार करने वाले जो पकड़ा गया है वेक्टी, उसके बलादकार की पुष्टी हो चुकी है, इसमें जो निशान मिले हैं, उसके पीबी केर्स पे निशान पाए हैं और जो अभी तक परिक्षन रिपोर्ट आई हैं, उसमें ये सिद्वा है कि वहाँ बलादकार हुआ है, लेकिन कितने लोगों द्वारा किया गया है, इसके बारे मेडिकल ओपीनियन ली गई, जो अभी जो पोस्मार्टम पैनल था, उससे बाचीत की गई थी, तो उनके की वक्ति द्वारा की गई है, लेकिन जो दूसी, जो इनकी मा है, मृतका की, वो भी उसको भी मारा गया है, उनके साथ रेट की पुष्टी नहीं हुई, क्या एक व्यक्ति इस घर्टना को अन्जाम दे सकता है, और पकड़े गए व्यक्ति के शरीर पर भी चोट के प्रति उनके निशान है, यह व्यक्ति क्योंकि अनपढ़ है, और एक तरफा प्यार करता था, उसे लेकर इस पर जब इसके शरीर की जाच की गई है, तो प्राइमार बेसाई उस पर कुछ चोटो के निशान है, इसको इस पर मैडमिट कर रहा है, कुछ इसकी शर्ट पर निशान मि और डी ने प्रोफाइलिंग के बाद यह मामला एक दम क्लियर हो जाएगा, ठीक, थैक्कु थैक्ट